हलो क्लाशिक्स स्टुडेंट तुडेए यूर दू यूज दू भीनोक विडिशॉर्ट्टेश विच चैप्टर 5 दू मिन्राल रिसोर्सेस नौ मंवट इस मिन्राल रिसोर्सेस वांड इन डरोक्स बेने दर एर्च शर्फेस मिन्रेल अनली फ़ांड एज ओर इस अनल्ग वि जाती है मिनला मैंनली फाउंड एज और इसका क्या मतलब हुआ कि मिनल्स मैंनली कहां पर पाये जाते हैं और यानिकि जो कच्छी धातु होती है हमारी उनके साथ पाये जाती है विद अधर सब्स्टांस इस डेहब टूबी जग आउट फ्राउंड अर्थ एस दे आर बर्ड इन साइड दा अर्थ Bob death means 2 वी दो इनको जो रॉक सति है उनको खोथ एक साथ से खोथ कर निकाल निकाला जाता है जो उनकि प्ली मतलों हुए होते हैं मतलब न Fellows जो हमारी which और साथ साथ से उसके नीचे भी बहुत सारे रॉक्स होती हैं तो बहुत जो डीपली होती है उन इस पावर नहीं है कि दे ऑनोट यूज यह सिर्फ सूर्स स्वर्स नहीं है जिसके लिए इसके उसके आ जाता है जो फावन नहीं यह बाट आरो में एधाय जो हमारे बहुत सारे प्रोड़क्ट्स में युसफुल उते हैं 바로 2 इसमेल में हैं मेटेलिक मिनल्स इन मतेसे दिर्ली और जितनेट सप्रूल आयरें कोपर गळल्ड और इसेографिया है है जिनमें metals होता है fossil fuels like coal and crude oil are also mineral resources but these minerals do not contain any metal ऐसे resources जिनके अंदर metal नहीं present नहीं होता है वो होते हैं हमारे non-metallic fossil fuels like coal The distribution of important minerals and their uses is given below आपको यहां पर table 5.1 आप देख सकते हैं यहां पर गोल्ड दिया हुआ है जो कि मेटलिक मिंडल है और कोल आपके एक्जाम्पल दिया गया है और नोन मेटलिक मिंडल्स का next topic is energy resources all human beings, animals and plants need energy for their survival human beings को energy हमें energy चही होती ही, plants को energy चही होती ही, animals को energy चही होती ही for their survival we need energy for heat, cooking, lighting and machines work energy किसले चही होती है? heating के लिए, cooking लिए, lighting के लिए to make machines work इनरजी के थूट चलती है अगर एनरजी यूज़ नहीं करेंगे तो हमारी जो भी मशीन होंगी वो भी वर्क नहीं करेंगे विकल स्टेंड अरोपलने अलसों चैनल नोड मूव विफ एनरजी नोड जो अवेलेबल तुट आपकेंगे जोन चैनल नोडिया जाएं दोर चैनल नोडेज़ विफ एनरजी वी यूज़ इनरजी विफ अल्टिमेटली कमसे फ्रॉं दर सन इन डा इनरजेट और मोस्ट से पाई जाती है अल्टिमेटली कम से फॉम दा सन से संहाँ से आती है सफ लाइट इस नेड़ेट टो ग्रोड फूट क्रॉप और इस लिए यूज की जाती है यह वहागा पर बहुत काम आती है डिजीन the process of photosynthesis sunlight is stored in plants photosynthesis के process timing पर sunlight क्या करती है plants sunlight को store करता है in the form of chemical energy of the food food की chemical energy में उनकी chemical energy form में plants store करता है कि इसको sunlight को food the fuel for our body provide us energy for various activities of food हमको बहुत हमें various activities करने के लिए energy प्रोवाइड करता है food also provide body with the necessary heat और हमारी body को necessary heat भी provide करता है most vehicles and machines are depend on fuels of for their energy requirement vehicles कैसे चलती है machines होती है इन पर मशीन कैसे चलती है energy से चलती है अगर energy नहीं होगी तो कोई भी vehicle या कोई भी machine work नहीं करेगी the fuel like coal petrol and natural gas were formed millions of years ago from the plants and animals bird deep inside the earth अब फॉसर फ्यूल जैसे के petrol हो गया call हो गया natural gas कैसे बनती है millions of ago पहले क्या हुआ था जो plants और एनिमल्स जो हमारे अर्थ के इंसाइड यानि बहुत डीपली दब चुके थे यह उनसे फॉर्म होता है फ्यूल्स रिलीस energy on burning और फ्यूल क्या करता है एनर्जी रिलीस करता है जब उसको बन किया जाता है resources of energy resources of energy can be divided into two men but resources two types के होते है resources of energy two types there are two types के होते हैं यह renewable resources and non renewable resources the resources of energy which are naturally replenished are called renewable resources of energy for example sunlight wind hydro electricity trader geothermal heat and biomass तो renewable resources क्या होते है यह ऐसे resources होते हैं जो naturally replenish यानि naturally naturally energy resources बनती हैं यह तो उनको हम बोलते हैं renewable resources हो बहुत जल्दी replenish रुदाती है नहीं बहुत जल्दी develop भी हो जाती है non renewable resources वो ओते हैं जिनको हम रिप्रोड़क्ट नहीं कर सकते हैं naturally resources that can not be produced जो naturally produce नहीं होते रिग्रो नहीं हो सकते और regenerate regenerate भी उनको नहीं कर सकते हैं on a scale which can sustain their consumption rate these non renewable resources क्या हुए ऐसे resources जो बापिस से उनको आप naturally produce नहीं होते रिग्रो नहीं हो सकते लेकिन एक scale होता है कि वह जल्दी conserve कर लिया जाते है उस rate की according वह जल्दी रिग्रो नहीं हो पाते इस resources often exist in limited amount और जो resources होते या नहीं non renewable resources को बहुत limited amount में ही बनाया जाता है यह एक limited amount तक ही बन पाते हैं और आर consumed much faster than nature can recreate them nature उनको recreate करें उससे ज्यादा जल्दी वह consume कर लिये जाते हैं फॉजर फ्यूल से सच एस कॉल पैट्रोलियम है नेचुरल गेस दा nuclear nuclear fuel are called the non renewable resources निकलियर फिल्स होते हैं उनको भी नोन renewable resources होते हैं यह एज दे के टेक millions of years to form but being used as much faster phase यह क्या होते हैं उनको बहुत ज़्यादा millions years लग जाते हैं बनने में लेकिन उनको जब यूज करते हैं तो वह बहुत जल्दी यूज में आ जाते हैं इस आरदा प्राइमरी सोर्स ऑफ एनरजी एंड मीट मॉस्ट ऑफ दी टूड़ेस रिक्वार्मेंट ऑफ एनरजी की एंडे मीट मॉस्ट अभी जितनी भी हमारी एनरजी से सबसे जादा हमें इनी एनरजी की इन दे लेंट अफ भ्रॉट सुझाज आ जाते हैं अधर डादीप सरफेस ऑफ दिप से चाने ऑफ दे अर्ट इन दे लेंट सुझाज ऑफ लॉक्स देवर ॉब हम जाएं जोए बहुत चाहिए पालॉघ हमें इस विप दापिस इन पाली की एंड़ आ इन घान के अथे आर बहुत सालों से अपने आप उसको वह बनते हैं उनको बहुत साल लग जाते हैं महीने साल लग जाते हैं फॉर्म होने में और यह बनते हैं वह बनते हैं इसके बहुत मल्टीपल यूजज़ उते हो और को हम क्या बोलते हैं ब्लैक गोल्ड इस मैं इस्में फर्म पावर प्लांट्स to run machines and generate electricity इनको mainly कहा यूज़ किया जाता है power plant में थर्म पावर प्लांट में यूज़ किया जाता है ताकि वहां कि तो मशीन से वो run हो सके and generate electricity और हमको electricity प्रोवाइड हो सके इन इंडिया about 65% of the total energy is generated by the using call अब हमारे इंडिया के अंदर about जितनी में हमारे बाइस total energy उसमें से 65% इंडिया के अंदर call से यूज़ एनरजी हमारी वो call से ही generate की जाती है beside call is also used in iron and steel industries and form the backbone of the country economy और call क्या होती है is also used in iron और steel industries में भी बहुत ज़्यादा यूज़ की जाती है और ये भी हमारी economy हमारी country की economy में बहुत useful होता है the energy that turns the wheels of the steam engine comes from steam अब क्या होती है हमारे जो energy वो turn करती है wheels को of the steam engine steam engine के अदर भाब की जो engine होती है नहीं machine होती है come from steam wood and coal are used to boil water to produce this steam उसके लिए क्या use करते है हम wood and coal wood and coal are used to boil water and to produce this steam petroleum petroleum means rock oil or oil from the earth petroleum is formed from the decaying animals and plants in the sea which got buried deep under the layers of soil petroleum को form किया जाता है जो हमारे decaying यानि कि जो हमारे dead animals और plants होते है जो in the seas, seas के अंदर और got burned deep under the layers of soil जो soil के अंदर जब वो mix हो जाते है deeply अंदर चले जाते है it took millions of years तो उनको बहुत साल लग जाते है for the conversion of animals and plants minerals into petroleum जो यानि कि decaying हमारे animals and plants होते है जब वो soil के अंदर बहुत जादा deeply अंदर बढ जाते है बन हो जाते है तो उनको millions of years लग जाते है to form in the petroleum it is mostly found under the oceans it is mostly found under the oceans bad as crude oil which contain many impurities and other substances और यह जो जो ocean bad होती है वो crude oil उसके अंदर बहुत impurities और other substances भी mix होते है petrol is obtained after refining the crude oil through the process of distillation petrol obtained होता है वो कैसे होता है हमारे जो crude oil होता है उसको refine कर के किया जाता है और इसका जो process होता है उसको किसका process होता है distillation का natural gases is found under the petroleum disposits use of petroleum in nature petrol is available in a crude form हमारे नेचर के अंदर के है जो petroleum में वो available होता है crude oil के अंदर it is refined to obtain many products like petrol, diesel, kerosene all these products are widely used यह जितने भी product है याने के petrol यह डीजल है यह widely used किये जाते है petrol, diesel, kerosene यह सब क्या वाइडली यूज किये जाते हैं all these products are, petrol and diesel are mostly commonly used fuel in vehicles petrol and diesel कहां पे यूज किये जाते है mostly using the fuels में यूज किये जाते हैं they are also used in many industries प्योना इंडूस्ट्री इस में भी यूस की जिती है निच्रोल गेस इस यूदेरी एज इनिऊज इस आ इंड्रस्रील और टॉलर्मस्टिक फ्यूल् bh नाव़र डेश एस कंपेर ट् derived जो लौ से इनसे बहुत ज़्यपोर में लगता है उप इसमीश के सिटीए इंडिया ओटो रिख्षास और और बसिष उसीवां अभी चाहरे इंडिया के ही अंदर हमारी जो उस चलते हैं पब्ली Sir यह सब क्या है cng पर रन करती है चलती है non-conventional resources of energy non-conventional resources of energy include wind sunlight hydroelectricity geothermal heat and biomass यह सब क्या होती है non-conventional resources which is your renewable resources these are called the alternative source of energy they are called the alternative source of energy as they can be put to many other uses for which conventional resources of energy are also used they are renewable available in penalty of eco-friendly sorry environment friendly resources of energy your next is solar energy heat and light energy give by the sun is called the solar energy there is enough solar radiation streak on surface of the earth to provide for our energy needs हमें solar energy किसे बनती है हमें sun से मिलती है and there is enough solar radiation हमें पास इतना solar radiation enough है कि जो यह क्या करता है स्ट्रीक करता है हमारे अर्थ सब्फेस को और उससे क्या होता है energy provide होती है sunlight is mainly used for heating water sunlight को हम mainly किसली यूज़ी यूज़ करते है water को heat करने के लिगरम करने के लिए and supplying clean electricity to the power grid और electricity प्रोवाइड करता है यह supply करने के लिए भी sunlight का use किया जाता है sunlight can be converted into electrical energy by using solar cells अब sunlight किसमें convert होती है हमारी electric energy में convert होती है by using the solar cells thermal collectors convert sunlight into heat energy और thermal किसमें convert किया जाता है sunlight को into heat energy solar energy is extensively used in watches calculator water pumps and man-made satellites अब solar energy को कहां कहां पर extremely use किया जाता है हमारी watch में calculators में यानि कि हमारी cells होते हैं यह जैसे energy cells होती है हमारी तो कैसे बनती है energy से बनती है और इसके लिए solar का use किया जाता है solar energy से इनको बनाया जाता है next wind energy moving air or wind carries with a lot of energy हमारी जो moving air होती है या wind होती है उनके उनमें भी बहुत lots of energy होती है this energy is used to turn the blights of windmills और generators to generate electricity अब इस energy कैसे बनती है इन energy को use किया जाता है जो भी energy हमको wind से और air से जो भी energy हम मिलती है वो किसले में turn होती है उनके जो blends होते हैं यानि कि यह आपकी windmills है windmills में आपकी मेल्स से है ब्लैट से वो generate करता है electricity और the pump out of the ground wind generates produce power effectively when a high speed wind blow जब भी वो high speed wind blow करती है तब यह power effect करता है wind generate करता है इंडिया has a huge potential for developing wind power इंडिया के पास बहुत potential है कि वो wind power से energy provide कर सके इंडिया which has wind monitoring and wind mapping is about 800 states of wind energy जो है हमारी यानि कि windmills से वो कहां कहां पर हमारी इंडिया के अंदर 800 stations से इसके in 24 states 24 इंडिया में 24 states के अंदर 800 states में हमारे windmills हम देख सकते हैं now ranks as a wind superpower इसलिए हम विन्स को अब यह rank दिया गया है कि यह इंडिया के अंदर wind energy वो क्या है wind superpower को एक नाम दिया गया है hydro energy the force of falling water is also a source of energy the force of falling water जब बहुत forcely fall होता है जब गिरता है तो वो भी एक energy provide करता है कि यह भी एक source of energy केलाती है for hundreds of years moving water was used to turn wooden turbines that were attest to gridding wheels to grid floors and cones these days moving water is largely used to generate electricity यह भी जो moving water होती है यह भी बहुत useful होता है to generate the electricity next is geothermal energy there is a lot of heat energy stored deep inside the earth हमारे earth के अंदर बहुत सारी heat energy stored होती है this energy is called the thermal geothermal energy इनको हम क्या बोलते है geothermal energy बोलते है the word geothermal comes from the Greek word geo earth and thermo heat we can use hot water and stream produce inside the earth to heat building or generate the electricity geothermal energy भी इसे भी क्या होता है कि hot water we can use hot water हम hot water use करते हैं stream use करते हैं to produce inside the earth अर्थ के अंदर heat provide करने के लिए हम इनका यूज करते हैं building और generate the electricity electricity भी generate करने के लिए हम geothermal energy का यूज करते हैं the direct use of hot water as an energy source has been a practice since Asian time अब direct use अगर हमें hot water का direct use करना है तो यह कैसी energy होती है energy source होता है this has been a practice since Asian time जो कि Asian time यानि बहुत पुराने सालों से ही यह चलता आ रहा है the roman and Chinese and the native Americans used hot minerals spring for bathing जो रोमन स्टाइमिंग के जो लोग होते थे Chinese होते थे native Americans होते थे वह mineral springs को bathing के लिए यानि नाने के लिए यूज करते थे cooking के लिए यूज करते थे and heating के लिए today many hot springs are still used for bathing ऐसी बहुत सारी जगे हैं जापर अभी भी इस्टिल springs का use के जाता है bathing के लिए and many people believe the hot mineral rich water as natural heating powers biomass now what is biomass biomass as a renewable resources of energy refers to living a recently dead organic matter that consists of dead plants and animals biomass energy कैसे होती यह एक renewable resource of energy होती है जो कि living और recently dead organic matter जित्ते भी dead organic matter होते हैं और dead living things होती है उनसे consist होता है यानि कि जो भी plant animal हमारी living things होगे इनके जब यह जब dead हो जाती है नि मर जाते हैं तब इनसे biomass energy produce होती है biomass content stores energy obtained initially from the sun the energy give out by the decomposition of animal dug plants waste fruits and vegetable pills and so on called the biomass energy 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 आती कांसे the energy give out by the decomposition जब हमारी जो animal ducks होते हैं वो decompose हो जाते हैं soil के अंदर plant waste होती है जित्ते भी plants है plant है तो plant में से सुखी के पत्ति आगी दिए उनमें से कुछ भी waste material निकल रहा है तो plant waste हो गया fruit हो गया जो भी हम fruit fake देते हैं decompose करने के लिए and vegetable pills होती है यह यूज किया जाता है to generate electricity heat and also used as a fuel as well as even इसको heat and fuels के लिए भी यूज किया जाता है converting biomass energy into usable energy has many environment benefits अब हमारे जोई convert होता है biomass energy जब convert हो जाता है एक usable energy के अंदर तो यह क्या होता है has many environment benefits के हमारे environment में बहुत सारे benefits होते हैं इसके it makes use of waste materials sorry materials that are generally dumped fuel such as ethos sorry ethanols can be made from biomass and used as alternative alternative to petrol to power motor cars fuels क्या होते है fuels यह यह इतोल हो गया as made from the biomass की biomass से ही create होता है and used as alternative to petrol इनको petrol and power motor हमारे जो power motor cars होती है petrol होता है उनमें भी alternative इनका use क्या जाता है किसका biomass का so these are the energies the energies we are used और they are the producers of the energy resources so this is all about your chapter 5 minerals and energy resources thank you